ग्रे मार्केट में कैसे खरीदे बेचे जाते हैं शेयर? इनिशियल IPO मार्केट पिछले सप्ताह सबसे व्यस्त दौर में रहा। टाटा टेक, इरेडा, फ्लेयर राइटिंग इंडस्ट्रीज और गंधार ऑयल रिफाइनरी समेत पांच कंपनियों ने अपने इश्यू लॉन्च किए। इस दौरान ग्रे मार्केट और ग्रे मार्केट प्रीमियम GMP को लेकर काफ़ी चर्चा हुई है। आइए जानते हैं इन शब्दों के क्या मायने हैं। पब्लिक ऑफरंग ग्रे मार्केट क्या है? ग्रे मार्केट एक अनऑफिशियल और अनरेगुलेटेड बाजार है जहां शेयरों का कारोबार मुख्य एक्सचेंजों पर लिस्ट होने से पहले ही किया जाता है। इस बाजार में लेन देन व्यक्तिगत रूप से होते हैं, एक्सचेंज ट्रेड के विपरीत जहां कोई मानवीय हस्तक्षेप नहीं होता है। हालांकि ऐसे लेन देन रेगुलेटरी दायरे के बाहर होते हैं, लेकिन उन्हें अवैध नहीं माना जाता है। ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या है? ग्रे मार्केट प्रीमियम वो अतिरिक्त कीमत है जिसे निवेशक शेयर के स्टॉक एक्सचेंजों पर लिस्ट होने से पहले IPO आप कैसे खरीद और बेच सकते हैं। IPO में शेयर खरीदने के लिए खरीदार ग्रे मार्केट ब्रोकर्स के पास जाते हैं और कीमत या प्रीमियम है ने कल मगियम विक्रेताओं से संपर्क करते पर खरीदने की पेशकश करते हैं। फिर ब्रोकर संभावित हैं। एक व्यक्ति शेयर तब बेचेगा जब वो निश्चित नहीं होगा कि शेयर किस लेवल पर लिस्ट होगा और वह इसे होल्ड करने का जोखिम नहीं लेना चाहता है। संग समझे एनबीटी मूल्य पर भुगतान करने के लिए तैयार कम शेयर उपलब्ध होने हैं। उदाहरण के लिए, यदि IPO के, के कारण GMP अधिक होगा लिए इश्यू प्राइस पाँच सौ रुपये प्रति शेयर है। GMP अधिक कम कब होता है? यदि किसी IPO को मजबूत डिमांड मिली है तो इसका स्टॉक ग्रे मार्केट में 520 पर ट्रेड कर रहा, GMP अधिक होगा, जो लिस्टिंग पर केजरीवाल। इसी तरह यदि किसी IPO की मांग के कमजोर है तो GMP कम होता है, जो Kejriwal research and investment stock में संभावित ग्रोथ का संकेत देता है। तो इसका मतलब है कि बिक्री के लिए अधिक स्टॉक उपलब्ध है और GMP एक मामूली या कमजोर लिस्टिंग की ओर इशारा करता है। GMP है तो IPO का GMP 20 होगा। कैलकुलेशन कैसे होता है? सर्विसेज के फाउंडर अरुण का कहना है कि अगर शेयरों अलॉटमेंट की संभावना बढ़ जाती है, गिर जाएगा। यदि आवंटन की संभावना कम हो जाती है तो इसका मतलब है कि लेकिन GMP में रुझानों को देखकर देख सकते हैं। मार्केट एक्सपर्ट्स का कहना है कि आमतौर पर कोई share trader stock post listing की दिशा GMP प्राइस के आसपास 15-20 परसेंट के बीच लिस्ट होता है। क्या यदि GMP मूल्य 200 है तो यह मतलब है GMP सटीक संभावना है कि स्टॉक 230 माइनस 240 की लिस्टिंग मूल्य को नहीं बता सकता है, सीमा में लिस्टेड होगा। रुझान का।